अलाम अलाइकुम और रहमतुल्लाहिव वरकात्रू नीए शुडेंट यह हमारी वीडियो नंबर थिरी है हमने पहले वीडियो में बताया कि क्या क्या आपको भी यह अनॉर्स पार्टू में आपको प्रणना है और सलबक बता दिया था और कौन कौन से इनिवर्सिटीज में यह एक चैप्टर पढ़ा जाते हैं अगर आप इस वीडियो को नहीं देखा ते देखे लें और दूसरी वीडियो हमने चैप्टर वन को जो प्रणना के तालुक से हमने आपको पढ़ाया था सहर बयान के तालुक से जितने ऑबजेक्टिव को चना उसमें दे दिया गया य यह आपको वीडियो नमबर τूरी है ठियाद रखेगा इंशालया मैं ने च६टर बुट इस आपको पढ़ाओंगा जो आपके छिलाबस में है आपको पढ़ाया जाएगा ते यह आपका वीडियो नमबर तुरी है और आपका छेप्टर नमबर तु है सबक कर नम हैầnस जमि कि जो कि एक बस्तिया है पैमाने वफा उसके तालूग से भी इसमें कोशन आएंगे तो इमत्हाएं के लिए बहुत इंप्रोटेंट है आई उसको सुनते हैं अब्जेक्टिव टाइप पे इंशाला फिर आपके आपके अब्जेक्टिव जब मुकमल हो जाएंगे पूरे इस करना और गूरुब जोईन कर लिएगा बिल्कुल फीरी में गुरूप जोईन करना है मैं ऩंस एक ऊपको सुझकरना इत्कितयाएं सिर्म प्ड़ना है इसे आपको फीज आपके पैसे कोई आपको ठीजेदेगा है दृए है आई श्रू कर से れघ तो सबक नवर दू है औरिफान जमील लिखने वाले हैं जिनाब जमील मझहरी साहब इसमें जितने कोशन है त्माम कोशन को आपको ध्यान ने सुनना आ है कोशन को ना एक से दो बर पलूँगा ताकि आपके काम तक बात पहुँ जाए जहन में बात पहुंच जाया और जवाब सिर्व आपको ये चीद दूँगा जो और जवाब पर कुछ सक्षिक सही है मरसिया पैमाने वफा किसकी तखलीक है ये टुडेंट किसकी तखलीक है तो इसका सही जवाब होगा आपका आपसन डी सेयद काजिम अली जमील मजहरी की जमील मजहरी की है पिर जा दिखेंगा पूचे देहां में कि मरसिया पैमाने वफा किसकी तखलीक है तखलीक मिन किसकी लिखी हुई है किसकी बनाई हुई है तो बनेगा सेयद काजिम अली जमील मजहरी की सवाल नमस्वाइब तुर है मरश सिवाइब पैमाने वफा में कुल कितने बंद है嗎 ब़ुत important question कि मरश सिर्ण पैमाने وफा में कुल कितने बंद है यह student तो इसके अंदर आपको जानना होगा रिखा है 39 बंद है, 40 बंद है, 100 बंद है सही जवाब बहुत इंपोर्टिन कोईशन है वीडियो को ध्यान से सुनेगा तो यह सही है कि 39 इसके अंदर बंद है ठीक है देखते हैं सवाल अब तरी में कि इसलामी खलाफत राश्दा के कितने साल बाद मुलुकियत सर उठाने लगी यानि कि बादशाई शूरू होने ल तो कोईशन नमबर ठीक है सही जवाब क्या होगा बीस साल तीस साल बाद कितने साल अबसान नमबर बीस है तीस साल के बाद से मुलुकियत सर उठान लगी यानि कि बगावत शुरू हो गई बगते हैं सवाल अमर चार में कि मर्सिया पहमाने वफा के आगाज सुखन के इस्तिफाम या शेर में किस वाकिया के तरफ एशारा किया गया है ठीक है और रहबरी करती है मखस्द की आशारा क्यों कर मुंटकिल होती है सीनों में हरालत क्यों कर ये चार आशन दिये गया है इसमें कोश्टन नमबर वोर का सही जवाब आपको क्या होगा डी होगा क्या होगा दि होगा मस्कूरत तारीक माहौल में रहबरी के लिए मश्यति अलाही ने आल मुहम्मद को मुंतखब किया यानि आपका अफसा नंबर डी बिल्कुल सप्टिक सही है सुख्या दखिएगा फिर कि मस्कूरत तारीक माहौल में रहबरी के लिए मश्यत अलाहि ने आले मुहम्मद को मुन्तखब किया यानि जब तरह तरफ से लोगों का यलगार शुरू हो गया तो अपने तरफ से अपने नभी के खांदान को इसके लिए चुना तो तेह सवाल नमर पांच में जमिल मज़री शेड में क्या कह रहे हैं किसी करता है बुझे आग करोशन क्यों कर आज पर नरम किये जाते हैं आहन के लोगा तो पुछ रहा कोशन नमर पांच में इसका जबाब सही क्या होगा प्रगाम हक के शायत के लिए बदलते हुए हाला को रह मुस्तकिम पर दिखाने के लिए बातिल के सर को भी के लिए राहत दिखाने के लिए तो सही जवाब कोगा इस्टूडेम किसी करता है मुझे आग को रोशन क्यों कर आज पर नरम की जाते हैं क्यों कर कैसे जा होगा सी होगा कि बातिल की सर को भी के लिए जो गलत में उते हैं उनके सर को तोड़ने के लिए सर मने सर को भी कहते हैं तोना फोड़ना तो बातिल के सर को भी के लिए देखते हैं सवाल नमर 6 में क्या है कि मस्कूर बाला शेर का प्रसम मंजर क्या है राह किस तरह देखाते हैं जानते हैं दिखाने वाले जानते थे यह मुहम्मद के घराने वाले इसका से जवाब पूज़ार मतुरा बाला शोड़ा है क्या है तो कोश्ते नमर 6 का सही जवाब का दी होगा तारीख गुवगा है कि मुहम्मद कफरों वालेस हमें अपनी 23 साले प्रणा ना हुए चांप गुवगा जम्री जिवाब का दी होगा है क्या हुगा हुगा तारीख गवाय तो मुहम्मद अपनी तेई साला जिंदगी परगामाना जिंदगी में कुफ़ इलहाद को मुकम्मल तर पर बदलकर परगामाना को पायन किया था अब देखते हैं सवाल मस्थाथ में मंदर रजाल अशार में जमील मजहरी किस हकीकत को बयान कर रहे हैं पहले सवाल को सुनिये हुई तक्मील मगर थी अभी बाकी तामील था नबूवत का सबक शेशन आयात दलील हो सकी थी नखुदी नफस गशर की तहलील अभी अलफाज में थी बंदे तमन्ना खलील वह क्या बहते बदस शेर है तो पूछ रहा है जब मज़री ने किस हाकिकत को बयान किया है तो इसका कोश्चन नमर सेवन का कोश्चन नमर कोश्चन नमर सेवन का सही जवाब निश्टिक हो गया कोश्चन नमर सेवन का सही जवाब बता रहा है आपको कोसे सबसे consecutive का सही होगा आपका सी होगा क्या होगा १ी होगा कि टक्मिल-देन के ई Kirby के १र गा डिक तक्मिल-देन के बाद भाद भी तामिल-देन १र आउिर के था जो तक्मिल थो ये त़ झालिये थे जिस दीन स्वाहि को तक्मिलित के निक सब्रेमे приб dispon. सी होगा कि तक्मिल दीन के ऐलान के बाद भी तक्मिल दीन के ऐलान के बाद भी तामिल दीन और तमना खलील बाकित था जो अज़र इबराहिए में तमना लिये थे और जिस दीन को तक्मिल के लिए मैंने प्यारा है आखा मुहम्माद सुल्ब आखे थे अब देखते हैं सवाल नमर आठ में दरदेजल शेर में शबीर को दावत कुर्बानी के लिए क्यों पुकारा जा रहा है दरदेजल शेर में शबीर को दावत कुर्बानी के लिए क्यों पुकारा जा रहा है उठा जाता है अब तो मुसल्मानी का उटो शबीर के वक्त आ गया है कुर्बानी का यह कोश्चन में पुज़ा है क्यों पुकारा जा रहा है कोश्चन में एट का सही जवाब क्या होगा आपका इस्टूडेंट गी होगा वसूल शरीयत के तहफुज के लिए बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन में जवाब भी बिल्कुल सतीक है कि शबीर को कौन शबीर है हसन हुसें के रमाने के बात यह है जो उनके अवलाद में से पुज़रा है कि किसको उठाए ज़रा है क्यों उठाए ज़रा है तो वसूल शरीयत के तहफुज के लिए इतनी आज बुराई आम हो चुकिया है उस पाक्यद की मुश्कूक है कुफ़े की फیजा इस चेर में कुफ़े की फेजा को मश्कू कूं क्यों बताया गया है वहाँ कासित बना कर किसको भीजा गया था यह आप से कशल ल, 9 का सही जबाब क्या होगा कशल ल, 9 किसे जबाब दीर होगा अहले कुफा को अहले कुफा की इस अजमियत और जानसारी के तहकी के लिए मुस्लिम बिन अकील कासिद बना कर बेज़े गया तीसमें दो सॉल होता है मुस्लिम बिन अकील को बना कर बेज़े गया था और उनकी जाने सारी की तहकी करने के लिए कि क्या हूँ अपने बात में दावे में जूटे या गलत हैं कि उनको बेजागी अता कुफा के तरफ दिगा ये कौन थे जाने वाले मुश्टिम इन अकील थे गास दिने थे कि मनजहर अशार में किस खराबी का जिक्र किया गया नजर आई उन्हें अपने खराबी चुपते इंतहा है कि परहमर के सहाबी चुपते बूज कर रह गई शहद और शहुदा की आवास एक बंदा ना उठा सुनके खुदा की आवास ये पूज़ आई किस खराबी को जिक्र किया गया है कोशन नमर ए बी सी डी है ये आपको कोशन नमर दस है तो कोशन नमर दस का सही जवाब क्या होगा उसका जवाब भी होगा जजबे अकामत दीन के लिए और फेली शहादत हक का जजबा मफगूद हो चुका था इसलिए उनको ये प्रेश किया गया ठीक है अब देखते हैं सवाल नमर 11 में कि मरसिया पैमाने वफा किस सन में जमिल मज़र ने कहना शुरू दिया था ये बहुत इंपोर्टेंट है कि किस सन में कहना शुरू दिया था ठीक है तो इसका सही जब देख रहें विकल्ब दिया 1936 भी आउने इस उपाइटालीस भी आउने इस पचास भी आउने इस पैश्या पैमाने वफा को जमिल मज़र ने 1936 में कहना शुरू किया था देखते हैं सवाल नमर 12 में दरजाल शौरा में हस्ञाम हसायन की किस पेशकद्मी का जिकर किया गया है सवाल नमर 12 का सही जवाब आपका सी होगा तहफूज दीन के लिए वादी करबला के मैदान शायद के तरफ कद्मी पेशकद्मी का जिकर किया गया है यह आपका सवाल नमर आपका सी होगा जवाब आप सी होगा कि तहफूज दीन के लिए तहफूज द होटों पेड़वाए है था है खंजर के खसम इस शे कह शे खुशक होटों का जिकर किसके शाहत है वघालों पर दीरा में तो तो सवालों पर तेरा का सहीं जवाब कहोगा चीं हग सुल तरह तरहते तड़के थे उस मुगे किया पर जिकर कियागा तो क्या है देखते हैं सवाल नमबर चोड़ा में इर्फाने जमीन में मर्सियों और कसायद की तादाद क्या है पूछ सकता है तो कोश्तर नमबर चोड़ा का सही जवाब क्या देंगे आप इसमें उसका जवाब आपका ए होगा क्या होगा छे मर्सियों और आठ कसायद है क्या है छे मरसिय वाल आठ कसाइद है तो यह दिखेगा फिर इसको दिखने है फरेस के पर राउंड कर दे रहा हूं यह होगा छे मरसिय और आठ कसाइद है इर्फान जमीन के मरसिय के अंदर इर्फान जमीन हुए है दिखते हैं सवाल नमर 15 में जमीन मजहरी की पहले मरसिय का नाम क्या है जमीन मजहरी की पहले मरसिय का नाम है यह आपका कोश्चन नमर 15 है तो इसका सही जवाब आपका होगा बी क्या है बी होगा इर्फान वफा इर्फान वफा इर्फान वफा और दूसरा मरसिय क्यों है परमाने वफा याद रखिएगा कोश्चा नमर 16 है जमील मज़री के पहला मर्थिया इर्फान इसक में कितने बंद शामिल है तो कोश्चा नमर 16 है जमील मज़री के पहला मर्थिया इर्फान इसक में कितने बंद शामिल है कोश्चा नमर 16 का सही जवाब का सी होगा 37 बंद है कितने हैं 37 बंद है 17 में मर्थिया इर्फान इश्क की अशाथ कब हुई कोच नमर 17 17 का सही जवाब का D होगा 19 13 में 17 में दैदर जायल शेर में इर्फान इश्क की कौन सी खुबियां बयान की गई है कुछ नमर 18 में दर्द जायल शेर में इर्फान इश्क की कौन सी खुबियां बयान की गई है कुछ नमर 18 कस्ते जवाब का B है तो जवाजाम फिना पी कर मस्त हो जाते हैं यह है तक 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 17 में के नशा हो बेखुदी शुक में हुशियारी का जिन्दगी नाम है जजबात की ब्रेदारी का मस्कूरा शेर में इश्क हके की और इसके लाजमात क्या बताए गए है कुछ नमर 19 का सही जवाब होगा आपका C आशिक के हके आशिक हक के दिल में इमान की रोशनी होती है जो तहरीद बनकर उबरती है बिल्कूश शटिक जवाब यहाई है सी देखते हैं सवाल नमर 20 में के पेश बातिल कभी गर्दन को जुकाते हैं जुकाते भी नहों रुख पे घवरा के सप्रणा सप्रणा जंग मिलाते भी नहों नस्कुराश शेर में हक परस्त की कौन सी खुबिया बयान की जई है खुश्ते नमर 20 का सही जवाब कोगा दी तो मारक ए हक बातिल में मुझाहिद ए हक काजी वो सफशिकन बनकर उबरते हैं दूसरों वो सरनबू और मसालत नहीं करते यानि जो लो हक परस्त होते हैं वो सर जुकाते नहीं है बनके सर को उठा करके चलते हैं और जान की बाजी लगा देते हैं देखते हैं सवालमत 21 में तूहीं बता दे कहां से वो जीगर लाये थे ऐसे प्यासे तेरे साहिल पे कभी आये थे किस से मुखातिब हो गुर्पूर रहे क्या जबता से रहे कि तूहीं बता दे कहां से वो जीगर लाये थे ऐसे प्यासे तेरे साहिल पे कभी आये थे किस से मुखातिब हो रहे है शुड़न बहुत ही कीमती सवाल है 21 का सही जवाब होगा भी देजने फुरात की वादी कर्बला के समी जमीन से मुखातिब है जहां मासुनने तशने लब बच्चे शहीद को शहीद किया गया था शहीद किया गया था उसी सी ये मुखातिब हो रहे है देजने फुरात की तरफ से रहे है सवाल 22 देखते है कि सफे बरहम हुई पसपा क्या जरारों को जिस तरह सीर रवात तोड़ दे, दिवारों को मस्कुरा शेर में किसकी दादय शियात पेस की जई है तो इसमें जवाब क्या देंगे आप बाईस के जवाब क्या होगा इसको जराख सवाल भी सुरियेगा तो मस्कुरा शेर में कि दाद रशेयात किसे देखिया है तो कोच नमबर 22 का सही जवाब होगा A हज़त इमाम हुसाइन की है इमाम हुसाइन रजियल्ला हुआनों की ठीक है तो तेह सवाल नमर 22 में मर्सी है कोच नमर के चेहरे तबस्म रहे गाजी ऐसे सर किये सजदा खालिक में नमाजी ऐसे मस्कुरा शेर में किसकी अजमत बियान हो रही है कोच नमर 23 का सही जवाब का होगा C होगा हज़त इमाम हुसाइन अलही सलाम की ठीक है देखते हैं कोच नमर 24 में सिम्फिल यहसे मरसिया के अनासर intéट ही कितने हिस्से होते हैं कोच नमर 24 के शवाब होगा बी, यानि कि आठ होते हैं, कितने होते हैं, आठ होते हैं, अब दिखते हैं, सवाल अमर्ट 25 में, मंदजाल में से कौन सा जूजर मरसिया में नहीं पाए जाता है, कौन सा नहीं पाए जाता है, इसका सेजर होगा आपका, यह होगा, मदा, मन नहीं पाए जाता है, रुफसत, तो कहा बाद के आप तक सिखा रहा हूं मस्रस आए तिन आए तो मस्著 चुनिएगा चार आए तो रूबाय चुनिएगा पांच आए तो मकमस चुनिएगा या पुच रहा है छ्छा चे तो मालूम हो गया कि इसको मुस्ग्दस कहते हूं का कहते हैं? मुस्तंतस कहते हैं. गीस भी मेदा गजल के अंदर छे लाइने उसको मुस्तंतस कहते हैं. सवाल नमब 27 देते हैं. जमीर मजहरी का मंदर जाल में कौन सा शेडि मजमुवा नहीं है कौनशा नहीं है कुस्तर नमर 27 का सही जवाब होगा डीव फिक्रित मलीग जो है इनकी किताब नहीं है देखते हैं सवाल नमर 28 सेयर काजी मलीग जमील मजहरी की पादाइस कब और कहा होई यह बहुत important question है कि इंतिहान की तालूग से बहुत जादा बुगा जाता है तो कोश्चा नमर 28 कैसे ही जवाब कहोगा A. 1905 में हसन पूरा जिला सारण में हुई 1905 हसन पूरा जिला सारण में हुई ठीक है अब दोगता है सवाल नमबर 11 में कि जमील मजहरी किस दविस्टान के तालिब एलिम थे कोश्चा नमर 29 है तो इसको चाहिए जवाब के तालिब एलिम थे सवाल नमब 30 देते हैं जमील मजहरी का असल नाम क्या था कोश्चा नमर 30 का सही जवाब क्या होगा जिस्टुडन B होगा मीर काजिम अली मीर काजिम अली 31 में जमिल मज़री में इतदाई तालीम कहां हासिल की जमिल मज़री में इतदाई तालीम कहां हासिल की तो इसका 31 का सही जवा मिलेगा आपको A. मज़र्सा सुलैमानिया में दिखते हैं यह सवाल नमर 32 में जमिल मजहरार की शायरी किस चीज की शेकार हुई? कोछा नमर 32 का सही जवाब होगा? किस जवाब होई? सवाल मर 32 में पतना आने पर जमिल मजहरारी किस ओबह पर फायज वे? कौन सा पोश्ट उपको दिया गया? कोछा नमर 33 है 33 किस्थे यह होगा आपका C Publicity Officer Publicity Officer कि ओधे पर बहाल हुएते 24 में जमीन मज़री के वफात कभी है बहुत important है जमीन मज़री के वफात कभी है आज इंतहान में उनके पैदाईश वफात और कहां से तालिप आएते यह तमाम चीज़े को आपको जानना होगा क्या क्या लिख आपको जानना होगा तो कोशन नमर 34 में है कि उनकी वफात कभ हुई यह स्टूजन तो सज़वाद B होगा 1980 में 1980 में ठीक है अब देखते है कि 35 में है कि जमीन मज़री कहां मदफून है यानि कहां उनको दफन किया गया है कोशन नमर 35 है तो आज के इस वीडियो तो भी आखरी कोशन होगा तो इसका सेजर होगा मज़फर पूर में फिर मैं अपस्क्राइब होगा आप चाहते हैं कि मुकमल वीडियो पीडियो आपके में जाए तो बस आपको सिर्फना है कि वीडियो को लाइक शेर करना है और गुरूप जोइन कर लेना है काफी आपको फायदा होगा इंशाला आपको तमाम चीज़ों को लाइन बलाइन पढ़ाता रहूँगा फिर मिलता हूँ नेश्ट वीडियो में यानि चेप्टर थी में अगर के तब तो कि अल्ला आपिस